om shanti. हमारा बाबा का पुराना चैनल जिस पर सेवा चलती थी वह डिलीट हो चुका है, इसलिए अब इस नए चैनल से सेवा प्रारंभ की है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। om shanti.
om shanti. आज दिनांक 26 january 2022 गणतंत्र दिवस की सभी भाई बहनों को हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। आज बाबा ने हम बच्चों को जो वरदान दिया और लवलीन स्थिति का अनुभव करो के लिए जो पॉइंट दिया उसका मनन करेंगे। बाबा वरदान में बोले, मेरे को तेरा में परिवर्तन कर, सर्व आकर्षण मुक्त बनने वाले डबल लाइट भाव। आज बाबा हम बच्चों को डबल लाइट भाव का वरदान दे रहे हैं। वरदान में बाबा कह रहे हैं, मेरे को तेरे में परिवर्तन कर, सर्व आकर्षण मुक्त बनने वाले डबल लाइट भाव। डिटेल में बाबा बोले, लौकिक संबंधों में सेवा करते हुए सदा यही स्मृति रहे कि ये मेरे नहीं हैं, सभी बाप के बच्चे हैं। बाप ने इनकी सेवा अर्थ हमें निमित्त बनाया है। घर में नहीं रहते लेकिन सेवा स्थान पर रहते हैं। बाबा ने हम बच्चों को न्यारा डबल लाइट बनने के लिए सहज युक्ति बताई कि सर्वप्रथम तो यह समझो कि मैं मेहमान हूं, मैं यहां सेवा अर्थ आया हुआ हूं, और जो ये बच्चे हैं और जो भी कर्म कर रहा हूं वह सब बाबा का दिया हुआ है। तो लौकिक संबंधों में सेवा करते हुए सदा यही स्मृति रखना है कि ये मेरे नहीं हैं, बाबा के बच्चे हैं, मुझे इनकी सेवा अर्थ निमित्त बनाया है। मैं घर में नहीं लेकिन सेवा स्थान पर रह रहा हूं, क्योंकि यह जो हमें मर्जीवा जन्म प्राप्त हुआ है, बाबा इस जन्म में हमें सर्व संबंधों की अनुभूति खुद से प्राप्त करने की श्रीमत देते हैं कि सर्व संबंध एक बाप से अनुभव करो, अपना जो कुछ भी है सब कुछ बाबा पर न्योछावर कर दो।
अर्थात खुद न्यारे प्यारे हल्के डबल लाइट बनकर रहो। तो ऐसा आज बाबा का मत कि खुद को सेवार्थी समझो। यह स्थान जहां तुम सेवा कर रहे हो, कर्म कर रहे हो, उसे सेवा का स्थान समझो। आगे बाबा बोले, मेरा सब तेरा हो गया, शरीर भी मेरा नहीं, मेरे में ही आकर्षण होती है। जब मेरा समाप्त हो जाता है तब मन बुद्धि को कोई भी अपनी तरफ खींच नहीं सकता। ब्राह्मण जीवन में मेरे को तेरे में बदलने वाले ही डबल लाइट रह सकते हैं। ब्राह्मण मर्जीवा जीवन, डबल लाइट बनने का जीवन, हल्के उमंग उत्साह में रहने का जीवन, सदा न्यारे कमल फूल समान प्यारे रहने का जीवन। तो जितना जितना हम खुद को सर्व आकर्षणों से मुक्त रखेंगे, अर्थात मेरे को तेरा में परिवर्तित कर देंगे, जो कुछ अपना है वह सब बाबा को अर्पण कर देंगे, तो फिर जब मेरा शरीर भी नहीं रहा, मेरे संबंध भी नहीं रहे, तो फिर सब कुछ बाबा का हो गया और मैं बाबा का, बाबा मेरा। तो हल्के डबल लाइट बनकर रहने की युक्ति बाबा कहते, सर्व आकर्षणों को समाप्त करो, खुद को न्यारा और प्यारा अनुभव करो, क्योंकि यह ब्राह्मण जीवन जो तुम्हें मिला है यह हल्के डबल लाइट रहने के लिए, चढ़ती कला में जाने के लिए मिला है। तो इस जीवन में कोई भी कर्म का बंधन, कोई भी वस्तुओं का संबंध, कोई भी शारीरिक संबंध, कोई भी खुद के शरीर से आकर्षण ना हो। सर्व आकर्षणों से परे न्यारे और प्यारे डबल लाइट रहने की यही श्रीमत कि खुद को सेवार्थी समझो, निमित्त समझो, मेहमान समझो। स्लोगन में बाबा बोले, विघ्न प्रूफ बनने के लिए दुआओं का खजाना जमा करो। विघ्न प्रूफ बनने के लिए दुआओं का खजाना जमा करो। हर परिस्थिति, हर समस्या, हर विघ्न जो भी हमारे ऊपर आते हैं, उनसे बचने का एक सहज उपाय बाबा दुआओं का खजाना जमा करने का बताते। तो सर्व आत्माओं को मनसा वाचा कर्मणा शुभ भावना शुभ कामना देते चलना है। जो भी आत्मा जिस चीज की प्यासी है, उसे वह प्राप्ति कराकर उससे दुआओं का खाता भर लेना है, क्योंकि यह जो ब्राह्मण जन्म, जन्म मिला है इसमें देने में ही लेना समाया हुआ है। तो सदा यही स्मृति रहे कि हम दाता के बच्चे हैं, हमें हर आत्मा को कुछ ना कुछ देना है, जिसके बदले में हमें स्वतः ही दुआएं प्राप्त होंगी और हम विघ्न प्रूफ बन जाएंगे। लवलीन स्थिति का अनुभव करो के लिए बाबा ने पॉइंट दिया, किसी भी बात के विस्तार में ना जाकर विस्तार को बिंदी लगाए बिंदी में समा दो, बिंदी बन जाओ, बिंदी लगा दो, बिंदी में समा जाओ तो सारा विस्तार सारी जाल सेकंड में समा जाएगी और समय बच जाएगा, मेहनत से छूट जाएंगे। बिंदी बन बिंदी में लवलीन हो जाएंगे। कोई भी कार्य करते बाप की याद में लवलीन रहो। तो कोई भी समस्या हो, कोई भी विघ्न हो, कोई भी कार्य हो, हर कार्य को विस्तार में ना ले जाकर उसे सार में समा देना। किसी भी बात में उलझना नहीं, उसे बिंदी लगाकर आगे बढ़ जाना। बिंदी बनकर बिंदी बाप की याद में रहना। खुद को बिंदी समझकर उस बिंदु पिता के लव में लवलीन रहना। तो बाबा ने हम बच्चों को श्रीमत दी है, कम बोलो, मीठा बोलो, अच्छा बोलो, सार युक्त बोलो। कोई भी कर्म करते उस कर्म के बंधन से उपराम कर्म संबंध में रहो तो न्यारे और प्यारे रहोगे, बिंदी बनकर रहोगे। तो जितना जितना इस देह से न्यारा खुद को बिंदी अनुभव करेंगे, उतना पिता परमात्मा बिंदी की याद में रह सकेंगे। अच्छा, om shanti.
om shanti. हमारा बाबा का पुराना चैनल जिस पर सेवा चलती थी वह डिलीट हो चुका है, इसलिए अब इस नए चैनल से सेवा प्रारंभ की है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें। om shanti.